राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र।
कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने पवित्र गंगाजल पर लगे जीएसटी के मुद्दे को लेकर एक प्रेस वार्ता की। इस अवसर पर मीडिया को संबोधित करते हुए कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि कांग्रेस के विरोध के बाद गंगा जल पर लगे जीएसटी को वापस ले लिया गया है। उन्होंने बताया कि गंगा जल पर 18 प्रतिशत जीएसटी लगाया गया था। वहीं आपके द्वार गंगा जल योजना को लेकर कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर हमला बोला और कहा कि यह योजना 2016 में शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य लोगों को गंगा जल उपलब्ध करवाने के साथ ही डाकघर की आमदनी बढ़ाना था। पहले 250 एमएल की बोतल 30 रुपए में बिक रही थी, लेकिन 18 प्रतिशत जीएसटी लगने के बाद इसकी कीमत बढ़कर 35 रुपए हो गई थी।
पूरी मजबूती से कहना चाहती हूं कि एक बार फिर हमने भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस ने मजबूर किया कि उन्होंने अपना गलत फैसला वापस लिया और अपनी भूल का सुधार किया। ये बहुत बड़ी बात है कि कांग्रेस ने जिस चीज का विरोध किया था, कांग्रेस ने जिस चीज पर मोदी सरकार का पर्दाफाश किया था, अंततोगत्वा मोदी सरकार को घुटने टेक कर वो निर्णय वापस लेना पड़ा। और बात गंगा जल पर 18 परसेंट जीएसटी की है। ये धर्म के नाम पर इतनी अनिवार्य चीज है जो हर पूजा पाठ में, हर चीज में इसका इस्तेमाल होता है। जब पता चला कि इस पर 18 परसेंट जीएसटी लगेगा तो कांग्रेस ने इसका विरोध किया, अपने सारे प्लेटफॉर्म से हमने इसका खिलाफत करी, हमारे नेताओं ने खिलाफत करी, हमारे कार्यकर्ताओं ने खिलाफत करी और यहां तक कि कांग्रेस अध्यक्ष ने भी इस मुद्दे को मुस्तैदी से और मजबूत तरीके से उठाया। गंगा जल पर 18 परसेंट जीएसटी लगाया गया था और ये कहना कि नहीं था, ये कोरा झूठ था। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपके द्वार गंगा जल योजना 2016 में मोदी सरकार ने शुरू की थी। इसका एक उद्देश्य था कि गंगा जल सहूलियत से मिले लोगों को और दूसरा डाकघर की आमदनी बढ़ाना था। और डाकघर अधिकृत थे कि वो गंगा जल बेच सकते थे और इसीलिए 250 मिलीलीटर की गंगा जल की बोतल 30 रुपए में बिकती। और जब सरकार का निर्णय आया, सरकार ने आदेश दिया तो वो 30 रुपए की बोतल 35 की हो गई थी। ये मैं जबानी जमा खर्च नहीं कर रही हूं, दो ऑर्डर, एक 8 अगस्त को ऑर्डर निकला था और एक 3 अक्टूबर को निकला था, जिसमें गंगा जल पर 18 परसेंट जीएसटी लगाने का आदेश था। और अगर मेरी बात पर आपको यकीन ना हो तो प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, ये इंडिया पोस्ट का ट्वीट है। ये सारी चीजें हम आपके साथ साझा करेंगे क्योंकि सच को दिखाने के लिए ज्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ती है। ये इंडिया पोस्ट की एक ट्वीट है 18 अगस्त की, साफ तौर से कह रहे हैं कि 30 परसेंट प्लस 18 परसेंट जीएसटी पर आपको 250 मिलीलीटर की गंगा जल की बोतल मिलेगी। जिस दिन हमारे अध्यक्ष ने ये मामला उठाया उस दिन का इंडिया पोस्ट का ये पे ऑर्डर है उस पर साफ तौर से अंकित है तीस रुपए की बोतल और 18 परसेंट जीएसटी। ये इंडिया पोस्ट की वेबसाइट पर ऑर्डर करते वक्त हमने स्क्रीनशॉट लिया। तो जब कांग्रेस ने यह मुद्दा मुस्तैदी से उठाया, हमारे अध्यक्ष ने उठाया, हम सब लोगों ने उठाया, तो इस झूठ से बचने के लिए सरकार ने फटाफट आनन फानन में पहले तो इंडिया पोस्ट से 18 परसेंट जीएसटी गायब कराया और लिखवाया इस पर जीएसटी नहीं है, लेकिन यह बाद में हुआ। उसके बाद एक ऑर्डर इशू किया गया। ये वो ऑर्डर की कॉपी है, इसको भी हम साझा करेंगे। ये ऑर्डर 12 अक्टूबर का है, जब कंट्रोवर्सी चल रही थी, और इस ऑर्डर में साफ तौर से कहा गया है कि 8 अगस्त और 3 अक्टूबर का ऑर्डर विथड्रॉन माना जाए, गंगा जल पर जीएसटी नहीं लगेगा। कहा गया था कि ये पूजा की सामग्री है और पूजा की सामग्री पर तो जी जीएसटी लगता ही नहीं है, वो भी एक कोरा झूठ है। ये सीबीआईसी जो इनडायरेक्ट टैक्स की वेबसाइट है, जो जीएसटी जिसके अंतर्गत आता है, उसकी वेबसाइट का स्क्रीनशॉट मेरे हाथ में है। इसमें 10 चीजें हैं पूजा की सामग्री में जिस पर जीएसटी नहीं लगता है। ये कल रात की ली हुई प्रिंट आउट है। रुद्राक्ष की माला पर जीएसटी नहीं है, रुद्राक्ष या तुलसी माला पर जीएसटी नहीं है, पूजा सामग्री में नंबर वन ये है। उसके बाद यज्ञोपवीत पर, ये आप सब लोग जानते हैं जो पूजा पाठ करते हैं, इस पर जीएसटी नहीं है। बिना ब्रांड के शहद पर जीएसटी नहीं है। आपकी तरफ इसको पता नहीं क्या कहा, कहा जाता है, हमारी तरफ इसको कलावा कहा जाता है, रक्षा सूत्र भी कहते हैं, इस पर भी जीएसटी नहीं है। विभूति ज्यादातर साउथ इंडिया में लगाई जाती है, इस पर भी जीएसटी नहीं है। रोली पर जीएसटी नहीं है, चंदन के टीके पर जीएसटी नहीं है, दिए की बाती पर जीएसटी नहीं है, और जो खड़ाऊ लकड़ी का, और ये सिर्फ प्रतीकात्मक है, जो खड़ाऊ लकड़ी का साधु संत पहनते हैं या वो लोग जो पहनते हैं, जो अनुष्ठान करते हैं, इस पर भी जीएसटी नहीं है। चरणामृत पे जीएसटी नहीं है। बाकी सब चीजों पर जीएसटी इसमें अंकित है। अभी तक इसमें गंगा जल का कोई विवरण नहीं आया है। ये मैं वेबसाइट से जीएसटी की लेकर आई हूं। निल जीएसटी इन 10 चीजों पर है जो मैंने आपको दिखा दिया। गंगा जल का इसमें जिक्र नहीं है।
राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र।